नमस्कार दोस्तों मैं निदी सिंग दा फेक्ट आई में आपका स्वागत करते हूं जानेंगे आखिर क्या है डेरा सच्छा सवदा के परमुक्सन डॉक्टर गुर्मीत रामरहिम सिंग जी इंसा का सच्छ नमस्कार सर्च्छ क्या नमाँ सर्च डेविंधरिंसा तब से जुड़े हूं किया करते हैं मैं सेवह करता हूं सर आप कहते हूं इतने लंबे समय से चुन सब्राइब कर यांपर का True जुद हृट टीता इस इसकी है गलाओं की आपने बोला कि आगी है तो कैसी सेफ्टी से हैं लिए जितना भी मीडिया ने यहां पर दिखाया है कि ऐसा है वो बिल्कुल गल्थ है ऐसा यहां पर कुछ भी नहीं है सर आप कहते हो कि मीडिया चैनलों पर गलत दिखाया गया है संती जी ने आज तक देश के लिए क्या किया संतिजी देश के लिए बहुत कुछ किया है मानत तो बलाई के 147 कार रहें चला रखके हैं जैसे खून दान और गरीबों को राशन देना ऐसी बहुत से 147 कार रहें हैं जो जाएंता करेम हमारी 6 करोड़ी की साथ संगत है वो कोई एक भी इंसान कोई जोड़ के दिखाओ कैसे जुड़ता है और यह सद्गूरी की रहमत है जो 6 करोड़ हमारे भाई वहन यहां पर आते हैं और 6 करोड़ तो अभी है और आगे भी बहुत जादा ही होगी पिताजी के आने के बाद और जादा संगत होगी हमारे यहां पर सर 6 करोड़ भात माईने रखती है मगर आखिर वो कौन लोग हैं जो यह जो अच्छे कारे कर रहे हैं जो लोग और यह देरा सच्चा सौदा आगे बढ़ रहा है मानवत तबलाई में लोग यह जो यह जहाते जकी डेरा आखे बढ़े और जो वो कर रहे हैं बहुत बिल्कुल गलत कर रहे हैं उसका नतीजा उनको बोगत ना पड़ेगा समय बिलकुल नजदीख है पिता जी हमारे आने वाड़े हैं बहुत जल्दी और पूरी दुनिया देखेगी क्या जो भी दिखाया है मीडिया के माध्यम से तो बहुत जल्दी हमारे गुरुजी हमारे साथ ही होंगे और हमारे साथ हैं सेर आप कहते हो कि संत जी हमारे साथ होंगे बहुत अच्छी बात हैं मगर आज समाज में जो घाटा हुआ है संत जी के ना होने से तो वो क्या क्या नुक्साने से जी नुक्सान तो काफी हुआ है जो ये कोरोना काल देखा गया है ये क्या है ये हमारे गुरु जी गो बंद किया तो करोना में सब को ही वह न पर अपड़ा इस चीजंवे में तुमैं हम सरकार से यह है एपील करें कि हमारे गुरु जी को बनांट 2019 गार हों가otes यह मेशिज है कि पिता जी बहुत जल्द बाहर होंगे और बहुत जल्दी ही होंगे सरकार से सरकार से हम यही अपील करेंगे कि हमारे गुरुजी को जल्द से जल्द रिया किया जाए यूथ होने के बाप्चूद उनका ये कहना है मेरी माभेन जो बेटिया है वो यहाँ पर आती है सुरक्षित है शौध परतीशत यहां पे सुरक्षित है, साथ में यहां पर जो संत जी की समाज को जरूरत है वो बहुत बड़ी है, क्योकि हर साल जो सत्संग होते थे, वो बहुत जादा होते थे, लाखों में संख्या आती थे और नशा और बैश्यावरती संत जी छुबाते थे और बुरा काम चुरूआते थे आपकी जो भी राया कमेंट बॉक्स में में जरू लिकेंगे